दोस्तों यह है L&T का CX2000 VFD आज हम सीखेंगे इसके बारे में बहुत कुछ प्रोग्रामिंग वगेरा तो आए ये वीडियो सुरू करते हैं और पसंद आने पे लाइक, शेर, सब्क्राइब जरूर करें L&T CX2000 जैसे कि आप देख रिखते हैं इसके VFD पे दो बटन है गिर आप डाउन डाउन और बदलने के लिए उसके बाद एंटर है जो प्रोग्राम को सेव करने के लिए एक पोर्ट भी दिया हुआ है साइड में अब एरो दबाएंगे तो ACC एकलरेशन टाइम के आपके सामने आएगा एकलेरेशन टाइम का मतलब होता है जीरो से पचास अच फिक्वेंसी जो भी मैक्सिम मण डाली होए इbies होती, वहां तक मटल मेक्सिमम रुखने का रण होने का टाइम जो होता है, वह maximum motor के रुकने का time यहाँ पर 0.7 है आप इसको कम ज्यादा करके enter कर सकते हैं उसके बाद वापस अप एरो से parameter change करेंगे TEC declaration time यानि motor का वही same processor 0-50 हज होने तक motor के रुकन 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 का अपनी solid के हिसाब से कर सकते हैं इसके बाद डी आर यू डी आर यू रन कमांड के रिलेटिव है इसको जब मैं एंटर करते हैं यहां पर एक लिखा हुआ है एक का मतलब है टर्मिनल ऑपरेशन और वन और टू यह टर्मिनल ऑपरेशन होता है यानि रिमांड वगेरा से जीरो करेंगे तो कीपोर्ड से ऑपरेट होगा और इसमें थरी करेंगे तो कामुनिकेशन ऑपरेट होगा उसीव के बाद आप करके हम एपर क्यू फिक्वेंसी सेटिंग में जाएंगे यहां पर भी आप देख सकते हैं या थरी क्या हुआ है टर्मिनल ए वन जो होता है या जे वन टू भी इसके प्रोग्राम है और यहां पर भी सेम प्रोसेस है अग इसके फक्षन तो हमने यहां पर थरी रखा है टर्मिनल एवन ऑप्रेटर्ण ऑप्रेशन के लिए कि आफ और क्यूंकि बाद में पैरा मिटर आता है एंटर करेंगे इसको कि एस्टी बन स्टी information का है यहां mutual सेटिंग जो होती है वह 0 रेती है वाग कि मैंने मेरे हिसाब से यहां पर मिल्टिस्टेप फ्रेक्षन चार रखा हैं four रखा हैं यह कсон करे लिए मुल्टिस्ट फिक्वेंशी हम यूज लेते हैं है से एस्टी बंगा रिच्टी तू है सिक्वेंशी टाली हूए अलग-अलग कंडिशन में अलग-अलग मोटर की फिक्वेंशी चिलिए यहां पे इसको हम कम ज्यादा कर सकते हैं डाउन एरो से या पोजिशन चैन्ज करने के लिए लेफ्ट राइट की एरो भी यूज़ कर सकते हैं है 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 स्टरी आप देखते हैं यहां पर ठट्टी डाला हुआ है टी सर्ज इसके बाद सी आर यू सी आर यू का मतलब है दोस्तों आई-पूट करण्ड इसके बाद आर पीम मोटर के न जो होता है हूँ कि दीचि लिएल्डी से लिंक वाल्टेज यहां पर आपको डिशी लिंक वाल्टेज डालने ला कि यूज़ डिस्प्ले सेलेक्शन नौन का मतलब है फॉल्ट डिस्प्ले लिए और सी का मतलब है डिरेक्शन आप मोर्टर रोटेशन इसके अब बाद हमें जाना है कि आई आई ट्विंटीवन आई ट्विंटीवन में हमने चार डाला हुआ है पोर डाला हुआ है आई ट्विंटीवन में पोर का मतलब है जोग ऑपरेशन कमांड इसमें अगर हम वेल्यू अलग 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 है इसको आपके लिए मेनुल देखनी पनेगी बहुत सारे में पेरामेटर है आई ट्विंटीवन में कि मैं अब्ल्टी एकलेशन डिकलेशन टाइम इमर्जेंसी इस्टोव रिवर्श रन कमांड फोरवर्ड रन कमांड बहुत सारे ओप्शन है तो हमने यह पर डाला है जो की जोग ऑपरेशन कमांड के लिए इसके बाद हम जाएंगे दोस्तों कि आई कि आई ट्विंटीवन में हमने पोर डाला है इसके बाद हम जाएंगे और यहां पर हम मल्टी फक्शन इंपुट टर्मिनल पी फाइफ को डिफाइन करेंगी आई एटें यह फिक्वेंसी है आई टेंग जो है वह फिक्वेंसी है इंपुट मैक्सिमम वाल्टेज कोर्वेस्ट्वेस्टेंसी आए आइटी में मल्टी फक्शन इंपुट टर्मिनल पी फोर डिफाइन के लिए हम यहां पर फाइब डालेंगे फाइब जो है मल्टी स्टेफ फिक्वेंसी लो मिनिमम कम फिक्वेंसी के लिए इसका यूज़ करेंगे या पर हम इसके बाद हम जाएंगे एच 95 कि दोस्तों मैं बता दूँ आपको 95 जो रोक के लिए है 94 पास्वार रिजिस्टर और 93 प्लाग कि लिए 93 जो है फीडिके छेटिंग के लिए है इसके बाद हम जाएंगे एस 90 में यहां पर देख सकते हैं दो कोमे के जैसे निचान है इसको आमें नीचे रखके एंटर करना है तो दोस्तों वीडियो कैसे लगा आपको पसंद आने पर सेल लाइक ज़रूर करें और नहीं है तो सब्क्राइब जरूर करें इसके वाइरिंग के बारे में भी मैंने वीडियो बनाए हुए पैरामेटर के बारे में भी बनाए हुए तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत पर सुक्रिया धन्यवाद